जोहार आप सभी को। आज मैं पुनः आप लोगों के लिए 5 प्रश्न लेकर आया हूं और ये पांचों प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है और प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। जवाहर नवोदय विद्यालय प्रवेश परीक्षा जो 6 क्लास के नामांकन के लिए होती है उसमें पूछे गए हैं। आप लोग इन पांचों प्रश्नों को ध्यान से देखेंगे और अपने तैयारी को जारी रखेंगे और आने वाले परीक्षा में अधिक से अधिक अंक प्राप्त करने की कोशिश करेंगे। आप लोगों के लिए सबसे पहला प्रश्न है, 5 अंकीय बड़ी से बड़ी विषम संख्या जो अंकों 3, 5, 7, 9 तथा 0 से बनाई जा सकती है क्या है? यहाँ अंक क्या क्या है? 3, 5, 7, 9 और 0। इससे बड़ी से बड़ी संख्या बनाना है। क्या बनाना है? बड़ी से बड़ी संख्या, लेकिन विषम संख्या होना चाहिए। बड़ी से बड़ी संख्या होना चाहिए लेकिन विषम संख्या। विषम संख्या किसे कहते हैं? वह संख्या जो 2 से पूर्ण रूप से विभाजित नहीं होता है। ठीक है, जैसे 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, जो जोड़ा अंक नहीं होता है वो विषम संख्या है। हमें बनाना है बड़ी से बड़ी विषम संख्या, इसलिए सबसे पहले हम लोग लिखना चाहेंगे क्या? 9। इससे छोटा कौन है? 7। इससे छोटा 5। यहाँ पर 5 के बाद छोटा है 3 और 3 से छोटा है 0, लेकिन 5 के बाद यदि आप 3 लिखना चाहोगे, उसके बाद 0 लिखोगे तो यह जो संख्या बनेगा यह सम संख्या हो जाएगा। इसलिए हम लोग क्या करेंगे, 0 को पहले लिखेंगे और 3 को बाद में कर देंगे, क्योंकि हमें बनाना है बड़ी से बड़ी विषम संख्या बनाना है। जब 3 को अंत में लिखते हैं, लास्ट में लिखते हैं, तब विषम संख्या बनेगा। अगर हम 0 को लास्ट में कर देंगे तो विषम संख्या नहीं होगा, क्या हो जाएगा? सम संख्या हो जाएगा। इस चीज पर ध्यान देना है। कोई दिक्कत? आप लोगों के लिए क्वेश्चन नंबर 2, 5 अंकों की बड़ी से बड़ी सम संख्या जो 3, 0, 5, 7 तथा 8 से बनी है क्या है? हमें बनाना है बड़ी से बड़ी सम संख्या, तो सबसे पहले लिखना होगा 8, 8 से छोटा क्या है? 7। 7 से छोटा क्या है? 5। 5 से छोटा क्या है? इससे छोटा क्या है? 0। जब लास्ट में 0 आएगा तो सम संख्या ही बनेगा। क्या बनेगा? सम संख्या ही बनेगा। कोई दिक्कत? आप लोगों के लिए क्वेश्चन नंबर 3 बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छा से समझ लें। ओके, क्वेश्चन नंबर 3 क्या है? 1 से 25 तक की संख्याओं का योगफल क्या होगा? यह प्रश्न आया है जवाहर नवोदय विद्यालय 2007 में। ठीक है, इस टाइप के प्रश्न को हल करने के लिए एक मैं फॉर्मूला बताता हूं जिसे आप लोग याद रखेंगे तो आपको हल करने में सुविधा होगा। यहाँ पर प्रश्न में 1 से 25 तक की संख्याओं का जोड़ पूछ रहा है। यदि फॉर्मूला याद रखोगे तो 1 से 50 तक हो, 1 से 100 तक हो, 1 से 1000 तक हो, एकदम चुटकी में योग निकाल सकते हो। कैसे निकालोगे, ध्यान से देखना है। 1 + 2 + 3 + 4 + dot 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 plus n। यदि प्राकृत संख्याओं का जोड़ इस तरीका से लिखा हुआ हो, 1 + 2 + 3 + 4 + dot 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 n, n तक की संख्याओं का जोड़ निकालना है तब फॉर्मूला होता है n n + 1/2। क्या होता है? n n + 1/2। हम लोगों को इस प्रश्न में 1 से 25 तक की संख्याओं का जोड़ निकालना है। 1 + 2 + 3 + 4, ये कहां तक जा रहा है? 25 तक जा रहा है, है ना? 1 से 25 तक जा रहा है। अब इस फॉर्मूला से इसको मिलाकर देखो, यहाँ लास्ट में क्या था? n, यहाँ लास्ट में क्या है? 25। इस फॉर्मूला में जहां n है वहां 25 लिख दो बटा 2, हो गया ना। इसके बाद क्या होगा? 25 गुना 25 और 1 26 बटा 2, 2 एकम 2, 2 से ये 13 बार में कट गया, कटा। अब 13 को 25 से गुना करना है। 13 को 25 से कैसे करेंगे? एवं शॉर्टकट टेक्निक गुना करने का भी देखो शॉर्ट में कर सकते हो। यदि मैं आप लोगों को पहाड़ा याद करने के लिए बोलता हूं ना, क्यों बोलता हूं? पहाड़ा यदि आप लोगों का अच्छे से याद रहेगा तो गुना भी फटाफट तुरंत एकदम कर लोगे। कैसे करोगे?
13 पचे 65 के 5, हाथ में 6, 13 दूना 26, 26 और 6 कितना होगा? 27, 28, 29, 30, 31, 32। कितना आ गया? 325। इस तरीका से गुना कर सकते हो यदि पहाड़ा याद रहेगा तब। और यदि पहाड़ा याद नहीं रहेगा तब क्या करोगे? लिखोगे 25 ऊपर में, फिर नीचे 13 लिखोगे, फिर एक एक अंक करके गुना करोगे, फिर जोड़ोगे तब आएगा। और पहाड़ा याद रहेगा तब क्या करोगे? 13 पचे 65 के 5, हाथ में 6, 13 दूना 26 और 6, 26 और 6 32, 32 लिख दिए, गुना फिनिश हो गया ना। इसलिए मैं सभी बच्चों को बोलता हूं पहाड़ा याद करो, पहाड़ा लिखो, बार बार बोलते हैं। पहाड़ा में बहुत पावर होता है, जैसे हम लोग दूध पीते हैं तो ताकत होता है ना, उसी तरीका से पहाड़ा में भी मैथ बनाने का ताकत है। ओके, इसलिए सभी बच्चों को पहाड़ा कम से कम 20 तक याद होना चाहिए। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर 4 में। यह भी प्रश्न जवाहर नवोदय विद्यालय 2005 में पूछा गया है। संख्या 30,746 में किस अंक का स्थान मान सबसे अधिक है? इस संख्या में किस अंक का स्थानीय मान सबसे अधिक है? ध्यान दे इधर, इधर राखी कुमारी, इस संख्या में सबसे अधिक किस अंक का स्थानीय मान होगा? तो जो सबसे इधर शुरू में रहेगा उसका स्थानीय मान सबसे ज्यादा होगा, होगा ना? क्योंकि 3 का स्थानीय मान हम लोग लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे? 3 और उसके बाद 1 2 3 4 0 बैठाएंगे। लेकिन 7 का स्थानीय मान लिखेंगे तो क्या करेंगे? 7 के बाद 2 ही 0 बैठाएंगे। तो इस संख्या में 3 का स्थानीय मान सबसे ज्यादा होगा, इसलिए इस प्रश्न का सही आंसर होगा 3। ओके, कोई दिक्कत? अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर 5 में। यह भी प्रश्न जवाहर नवोदय विद्यालय परीक्षा 2003 में आया था। जितना हम बतला रहे हैं ना, यदि आप लोग ईमानदारी से पढ़ाई कर लोगे तो ऐसे पास कर जाओगे जवाहर नवोदय विद्यालय में, कोई नहीं रोक सकता है। लेकिन ईमानदारी से पढ़ोगे तब।
क्वेश्चन नंबर 5 आप लोगों के लिए, 1 से 50 के बीच कितनी अभाज्य संख्याएं हैं? 1 से 50 के बीच कितनी अभाज्य संख्याएं होती है? अभाज्य संख्याएं, प्राइम नंबर का परिभाषा मैं आप लोगों को कई बार बता चुका हूं। वह संख्या जिसके मात्र 2 फैक्टर्स होते हैं। तो 1 से लेकर 50 के बीच में कितनी अभाज्य संख्याएं होती है? 15, 15। कितना होता है? 15। ये आंसर हो गया। लेकिन कौन कौन होता है ये अभी मैं बतलाता हूं। 2, 3, 5, 7, 8 नहीं होगा, 9 नहीं होगा, 10 नहीं होगा, 11, 12 नहीं होगा, 13, 14 नहीं होगा, 15 नहीं होगा, 16 नहीं होगा, 17, 18 नहीं होगा, 19, 20 नहीं होगा, 21 नहीं होगा, 22 नहीं होगा, 23, ठीक है, 24 नहीं होगा, 25 नहीं होगा, 26 भी नहीं, 27 भी नहीं, 28 भी नहीं, 29, ठीक, 30 नहीं, 31, ठीक, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 37, 37 के बाद 38, 39, 40, 41, 42 नहीं है, 43 होगा, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50। 1 से 50 के बीच में ये सब अभाज्य संख्याएं हैं। गिन के हम लोग देखते हैं कितना है। 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 है ना, 15, इसलिए 15 आंसर हो गया। तो 1 से 50 के बीच में कितनी अभाज्य संख्याएं होती है? 15। 5 प्रश्न आप लोगों के लिए फिनिश। बतलाने में बहुत मेहनत लगता है, बहुत एनर्जी भी लॉस होता है। मेरा उम्र 55 साल हो गया, उसके बाद भी इतना मेहनत से और समझा के बतला दे रहे हैं। मेरा मेहनत तभी सार्थक होगा जब आप लोग ईमानदारी से और अच्छे से पढ़ोगे, बनाओगे, है ना। जब आप लोग ईमानदारी से पढ़ लोगे तो मैं समझूंगा कि मेरा मेहनत कारगर हो गया, सफल हो गया। Thank you. अब आप लोग क्या करेंगे?
नोट कर लेंगे सर।
नोट कर लेंगे और घर में बनाएंगे भी।